Hello everyone, welcome back to Himachal success book. तो जिन जिन कैंडिडेट्स को Himachal Pradesh public service commission के एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में मुश्किल आ रही है या जिन जिन कैंडिडेट्स के पास लॉगिन आईडी या पासवर्ड नहीं है, तो इस सेशन में हम देखेंगे कि किस तरह से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं या जो भी आपकी लॉगिन आईडी पासवर्ड है उसे रिकवर कर सकते हैं। सबसे पहले जो भी आपके पास सिस्टम है, चाहे मोबाइल है या लैपटॉप है या टैब है, तो उसमें गूगल क्रोम ओपन कीजिएगा। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद आप ब्राउज़र में HPPSC Shimla search कीजिएगा। HPPSC Shimla search करने के बाद जब आप डाउन में स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर HPPSC आएगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो जो भी वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। इस तरह से देखिए ये वेबसाइट ओपन हो चुकी है और यहाँ पर आप डाउन स्क्रॉल कीजिएगा। जब भी आप डाउन स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन की ऑप्शन आएगी, या फिर आप डायरेक्ट अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक कीजिएगा, या फिर जो यहाँ पर ये नोटिफिकेशन चली है इनमें आप जो टॉप पे है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन, इस पर क्लिक कर सकते हैं। तो सबसे पहले अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक कीजिएगा। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पर आपको क्लिक करना है ऑनलाइन एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन पे। ऑनलाइन एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। टॉप में जो ये नोटिस दिया है इसको क्रॉस पे क्लिक करके इसे कट कर दीजिएगा और यहाँ पर जब आप डाउन में जाएंगे तो यहाँ पर आपसे जो भी आपके पर्टिकुलर्स हैं वो पूछे जाएंगे, जैसे कि User id, password और ये जो कैप्चा दिया गया है आप उसको एंटर यहाँ पे कीजिएगा और उसके बाद लॉगिन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब जिन भी कैंडिडेट्स को उनकी User id और पासवर्ड वगैरह याद नहीं है तो वो फॉरवर्ड पासवर्ड पे क्लिक कीजिएगा। जब आप फॉरवर्ड पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आएगी, यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है। उसके बाद जो भी ये सिक्योरिटी की लिखी गई है उसे यहाँ पर एंटर करना है। जब आप एंटर कर देंगे यहाँ पर, उसके बाद आपको ये सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे कि अगर मैं अपनी User id डालूँ तो मेरी ये User id है और जो भी ये कैप्चा दिया गया है इसको जब मैं क्लिक करूँगा, इसको एंटर करूँगा तो zero zero small P seven capital B और ए ये दिया गया है और इसको मैं सबमिट करके तो यहाँ पर ऑप्शन पूछी जाएगी और यहाँ पर पूछा गया है कि किस तरह से वेरिफिकेशन करनी है, तो email verification, security question verification या मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन। तो आप ईमेल वेरिफिकेशन पे क्लिक कीजिएगा और जब आप ईमेल वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह की ऑप्शन ओपन होगी, तो यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। जब आप सबमिट पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको एक ईमेल भेजी जाएगी Himachal Pradesh public service commission द्वारा और आप अपनी ईमेल आईडी ओपन कीजिएगा। और आप अपनी ईमेल आईडी जब ओपन करेंगे, जो भी आपने अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर की है, जब आप उस ईमेल आईडी को ओपन करेंगे तो इस तरह से आप देख सकते हैं इनकी ईमेल आई होगी यहाँ पे और इस ईमेल में आपको यहाँ पर लिंक प्रोवाइड किया होगा और आपका जो User id है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया होगा।
जो भी User id है वो आपकी ईमेल पे ही आएगा, आप किसी और को बता भी देंगे तो इससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, आपकी ईमेल पे ही रिकवर होगा। इसके लिए सिक्योरिटी क्वेश्चन की ऑप्शन भी थी और फ़ोन नंबर की ऑप्शन भी थी, लेकिन ईमेल वाली ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। तो इस लिंक पे क्लिक के बाद जब जो भी लिंक आया है Himachal Pradesh public service commission Shimla से, जब आप इस लिंक के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से जो ब्राउज़र ऑप्शन आएगी वहाँ पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपको इस तरह से इंटरफेस दिखेगा और डाउन स्क्रॉल करने के ऊपर ये आपको यहाँ पर जो भी आपकी User id है वो दिखेगी। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड न्यू सेट करना है और उसी पासवर्ड को री एंटर करना है और जो ये सिक्योरिटी की दी गई है वो यहाँ पर एंटर करनी है। याद रखिएगा ये User id आपकी लिखी गई होगी यहाँ पर और यहाँ पर फिर चेंज पासवर्ड के ऊपर क्लिक कीजिएगा और जो भी आपका पासवर्ड है वो सेट हो जाएगा। और जो पासवर्ड का पैटर्न है वो इस तरह से रखिएगा, जो भी आपका पासवर्ड है उसमें एक अपर केस भी रखिएगा, एक डाउन केस भी रखिएगा। जैसे यहाँ लिखा है one two three at the rate जो भी आपका नाम है, और आप हैश टैग, परसेंटेज या डैश इस तरह से इन चीज़ों को उपयोग कीजिएगा। तो जो भी अल्फ़ा न्यूमेरिक है वो सभी के सभी यूज़ कीजिएगा और मिनिमम एट करेक्टर का अपना पासवर्ड तो रखिएगा। जैसे यहाँ पर भी इंस्ट्रक्शन में ऊपर लिखा गया है कि पासवर्ड में जैसे ये जो आइटम्स हैं ये स्पेशल करेक्टर इनके कहते हैं, तो ये स्पेशल करेक्टर होने चाहिए। एट टू फिफ्टीन करेक्टर का आपका पासवर्ड होना चाहिए, एक अपर केस होना चाहिए इसमें, एक कम से कम लोअर केस भी होना चाहिए और ये वाली स्पेशल कीज़ ये भी होनी चाहिए। तो इन तरह का कॉम्बिनेशन बनाइएगा पासवर्ड का और पासवर्ड रीसेट कर लीजिएगा। तो जिन जिन कैंडिडेट्स को प्रॉब्लम आ रही थी तो इस तरह से अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.